देखे, वक्फ का एक अरभी शब्द है, जिसका मतलब होता है कि अल्ला की संपत्ति, खुदा की संपत्ति, दोजार नौ से आज के वल 15 सालों में डबल हो गई जमीने, तो ये कहां से हो रही है डबल जमीने, बोर्ड खुदी इंफॉर्मेशन करेगा किसी भी जमीन के बारे म और खुदी ये डिसाइड करेगा कि अगर उसको लगता है, if he thinks fit, कि अगर उसको लगता कि नहीं ये जो है वक्फ की प्रपर्टी होनी चाहिए, तो उसको वह डिक्लेर कर देगा कि ये वक्फ की नमस्ते, मेरा नाम ब्रिज दिवेधी है, आप सभी का द्यानिक जागरन में स्वागत है, आज हम वक्फ बोड के बारे में समझेंगे, ये क्या है, कैसे काम करता है, और इसको लेकर बवाल क्यों हो रहा है, इन सब पर विस्तार से बात करेंगे, हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट वकील रुद्र विक्रम सिंग जी है, सर आपका बहुत-बहुत स्वागत ह जब हम लोग देखते हैं कि वक्फ बोड को लेकर तो बार-बार बावाल होता रहता है, अलग-अलग नेता, अलग-अलग तरह से बयान देते हैं, कुछ इसके अगेंस में होते हैं, तो मैं जानना चाहूंगा कि एक्जेक्ली इसको लेकर इतने सवाल क्यों खड़े किये ज करूड और उसके बाद समय दर समय इसको जब भी Congress की गॉर्वंएट की गोवर्मेंट आती है उसको ऐसे चेंज कर दिया जाता है मन मुताबिक तरीके से ऐसे चेंज कर दिया गया कि कि कई बार ऐसा हुआ कि सुप्रिम कोट के केसे जो सुप्रिम कोट के डिसीजन थे उसको भी बदल दिया गया, सिर्फ की वक्षपोर्ट की जो अथास, उनको पावर्स मिली हुई हैं, वो उनकी अथा जो शक्तियां हैं, जो पावर्स हैं, वो एजटीस बनी रहें, और अगर हम इसको वाकई में वक्षप एक्ट को अध्यान करेंगे, और जो उसके अधिकार है, उन अधिकारों की मतलब पूरे तरीके से अवेहलना करता है, ये वक्षप एट, तो शायद इसी लिए इसमें बिवाद होते रहते हैं, इसमें जब भी कॉंग्रेस के अलावा कोई भी गॉवर्मेंट आती है, जब गॉवर्मेंट आई तो एक बर्णी कमेटी कि रिपोर्ट जो है इसलिए बनाए बनाए गए थी कि वक्ष की जो प्रापर्टीज थी उसको उसके लिए बनाए गए थी पूरी तरीके से और रिपोर्ट की गई तो समय दर समय जब आप इथिहास उठा कर देखेंगे तो ये समझ में हम सबको आ जाएगा कि क्यों इस प अच्छे आशाय से किसी अच्छे संदर्व में इसकी स्थापना की होगी क्योंकि यह स्थापना इसलिए हुई थी कि जो भी मुस्लिम की प्रापर्टीज है उनका एक सही से रख रखाव हो सके क्योंकि बहुत चारे मुस्लिम जब भारत से पाकिस्तान चले गे तो बहुत आप उसमें कोई नेक कारे करिए कोई मुस्लिमों के जो उनके धर्म के कारे होते है या फिर और भी मदर्जिए बनवाये भिसमें खर्ण जो भी धर्म के कारे होते हैं जो भी नेक काम poking मुस्लिमों के लिए वह आप करिए लेकिन अगर आप अध्यान करेंगे दो 2009 में अगर हम देखेंगे तो इनके बास चारलाक एकड जमीने थी आज 2024 में आट लाक एकड जमीने तो सिर्फ देखिए कैसे विकास जो है वक बोर्ड का हो रहा है मैं अभी एक रिपोर्ट भी पढ़ रहा था उसमें यह है कि जो रेल्वे बोर्ड है और कैथलिक चर्च के ब दबल पंदरह सालों में डबल जमीने तो यहां से हो रही है टो यही एक मसला जो इसलिए एक बीवाद का विशय है क्योंकि जो अथा अधिकार वट्यकॉराज को मिला हुआ हो तो고र्च के तहर न अधिकार को क्योंकि वो संविधान की पूरी के पूरी तरिके सा वहलना है मुंहीं कね, आप किसी भी कानून ज़ल था चैलेंज नहीं कर सकते और जब क fáiEr कोट में कर सकते के अपर प्याहिए। करुंछ मिनल को जब कोई जजमेंट आथा हम नोग अपील कर सकते चैलेंघ हम अपूर यह चैलेंग कर सकते व STEP बेन के खाँ तå वह संपत्ती का बिवाद अग्र को हैं तो उडिक जो और देगा वो फाइनल कि अप ऐसको कहीं चैलेंज भी — नहीं राएंस तो यह बताइए कि कlish drive by कि कुछ कानून ही जो किके कग या फिर हम सब जानते हैं कि अगर आप की संपत्ति और वक्फ की संपत्ति भी कैसे है अगर माल लिजे आज आपका यह घर है कल वक्फ वोड ने कोई एक जो उनका रूल होता है सेक्षन 4 और 5 के थाथ उन्होंने कोई सर्वैर भेज कि और इसकी सर्वे करा लिया सर्वे करा यह बोल दिया कि नहीं नहीं अद्ध कर सक्बघिया तो वह तो ऑनी का है तो इस कि तो य अप सामय वह फ्र कर सकते तो यह यह तो आपуск जैसा जो एक शब्द था या फिर अंधेर नगरी चोपट राजा वाला कहावत थी तो अंधेर नगरी और ऐसा कानून है कि आप जो है जैसे अमिता बच्चन की एक मुवी थी ना जिसमें कहता हम जहां खड़े हो तो लाइन मशे शुरू हो जाती तो वक्फ का यह है टाइग बस्तियां उजाड़के और हम इसको कॉलोनी में काटेंगे तो वही संपत्तिया आज वक्फ के पास है वैसे इसमें सदस्य कोन होते है मतलब वक्फ बोड के जो सदस्य होते होंगे इसका एक कॉंस्टूशन होता है और जो जो गवर्मेंट एंप्लॉई से इसा कुछ है कि क कि देखें कि इसमें एक chairperson होता है उसके बाद उसी जिस राज्य में जैसे 30 वार्टव Gast है टो टंफ है कि एक यहरुप पर्ल्यामेंट एक या वही हो सकता है maximum 2 हो सकता है वह मुसलिम होना चीगे कि अगर मालिजर के उस राज जी का नहीं है तो आप गोई सफे को अगर कोई संसेथ है तो वह उसको ले सकते अगर हो सकता है एक कोई सिविल प्लानर जो होगा वह भी मुस्लिम होगा मतलब जो भी मेंबर सिसके होंगे सारे वह मुस्लिम होंगे जो नया एक तारा मैं इस पे क्योंकि आपने बहुत रेलेवंट क्वेश्चिन पूच्छा है, तो जो नया एक्ट जो संचोधन हुआ है, उसमें सिर्फ यही कहा रहा है कि उस जो आपने जो एक्ट है उसमें, एक तो वो एक तरफ आप जहां मतलब आदी आबादी को महिला सुच्छक्ति करड़ की बात कर कि कुछ नन मुसलिम भी इसमें इंक्लूड कर दे जा तो उसमें मुझे लगता है कोई बुराही नहीं है तो यह जो है एक मतलब अनायासी एक बखेडा खड़ा किया जा रहा है कि यह संविधान पर चोट है और यह हुआ है भाई किसी महिला को अधिकार देना किसी महिला को शक्ति देना जो की देखिए पिसले गोवर्मेंट ने यह हुआ कि उनको अरक्षण भी दिया गया कि सिर्फ उनका क्यों कि उनकों बढ़े उनकों तो यहीं इंक्लूजन है और कोई उसमें बहुत बढ़ाव नहीं किया रहा है एक और एक बढ़ाव है सक्षण प्रपर्टी ने आफ तो और ऑवक्फ शॉंग चाही किया और अगर बाथ इसमें ने वह डिख्राइर कर दिया와 highly अगर वहाच्कार万वworm जीग क्लिज एक यही दो समझारे कि ऊप में आफ strategy अच्छे इसके भी टाइप्स हैं क्या अलग-अलग टाइप्स के होते हैं क्या वक बोर्ड जो है अलग-अलग अलग वैसे तो हर स्टेट को यह पावर है कि वह अपना बना सकता है दूसरा एक अनके धार्मिक आधार पर भी कुछ ऐसा डिवीजन है कि एक सिया वग बोड और सुनी वग बोड के टाइप के होते हैं तो और और जो अधिकारी क्रूप से जो महरा सरकार की तरफ से है वह यह है कि सारे स्टेट अपने यहां वक बोड का निर्माड कर सकते इसका ज्यादा तरकी हेड ऑफिस दिली में है और कुछ-कुछ के अपने स्टेट्स में भी अच्छा इसमें कैसे मतब एक्जेक्ली वर्क करता कैसे यह बुट काम कैसे इसका प्रोसेस क्या है पूरा देखिए जैसा मैंने आपको शुरू में बता कि जवालाल नहरु पंडित जवा जो अन्कलेम्ट रोपरटीज हैं जो मुसलिम भारत छोड़ के वहां चले गए जो जिसको हम एन्नेमी प्रोपरटीज भी इनको जो माल लिजे की जो इन्नेमी प्रोपरटीज है वो तो इसका अलग नियम कानून है लेकिन जो लोग दान करके गए यहां से जो लोग उन्हो इसा सथे होगा वो प्रोपरटीज हैं तो दो लख भग लग अत्रुश काम होगा जो वहां आप कोई आसा मुसलिम के बहतरी के लिए कुछ नहीं होता em 잡ski के चारे जोनी है जुन गरीबों के साहेता के लिए बना था कि कोई मुसलिम गरीब है माले जय उसको कुछ फाइनिशल हेल्प देनी है कुछ इसके लिए उसके बच्चों के लिए कुछ करना तो वो काम जिसके लिए बना था वो कोई काम नहीं हो रहा है वैसे वक को लेकर जो अमेंडमेंट होने वाला नया लौ आएगा अगर वो बनता है बिल पास होते तो इसमें मैं जानना चाहूँगा क्या इसमें यह भी होगा कि वक बोर्ट जो है अब किसी भी प्रॉपर्टी को मतलब अपना नहीं बता सकता डिरेक्ली बिल्कुल यही जो मैंने अपको बताया कि तीन में जो जो प्रपोस्ट हुआ था बिल अलग अब जेपीसी के पास है जेपीसी अब उसमें क्या बतलाव करती है यह देखनी वाली बात होगी लेकिन अभी जो प्रपोस्ट बिल था उसमें यह था कि नन जो इनके वक बोर्ड का जो बोर्ड है कि ऊसमें नन मुसलिम और महिलां महिला का रिमक्लूजन होगा उसमें मुझे लगता कि बहुत अच्छी बात है कि सबका'll सबसे बड़ा बिवाद का कारड़ है वो सेक्शन फूर्टी यह कहता है कि दबोर्ड में इटसल्फ कलेक्ट इंफॉर्मेशन एक सबस्सक्री को पाड़ा थे बड़ार का कि समुक्षा बाठर को पाड़ा काड़िज बड़ा इंफूर्मेशन प्रापर्टी यह इस कार इंफूर्मेशन करेगा थिक यह किसी भी जमीन के बारे में और खुदी यह डिसाइ है कि अगर उसको लगता है इफ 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 फिट कि अगर उसको लगता कि नहीं यह वर्क्पी प्रपरटी होनी चाहिए तो उसको वह डिकलेर कर देगा कि यह यह सबसे बड़ा जो विवात का और है वो जो इसको अथा शक्ति देता अच्छिन पुट्टी वो सबसे बड़ा मुझे लगता कि सबसे विवात कारण यह है तो इसको भी अमेंड किया जा रहा है कि आप ऐसे ही किसी प्रॉपर्टी को थोड़ी डिकलेर कर देंगे कि नहीं यह प्रॉपर्टी यह प्रॉपर्टी वक्पी अप तो पूरी जैसा कि आप जिस तरीके से जिस गती से जैसा मनें बताया कि 2009 में चार लागेकर जमीन यह आज आपके पास आठ लागेकर जमीन और भी तो आप भी मतलब अभी कोई अधिकारी कि यह डेटा ने आट लागेकर है वह सकता इससे जादा हूं वही और एक बात और की जा रही है जो नए प्रॉपोस बिल में कि इनका जो भी आपकी प्रॉपर्ट आपके पास है कितनी प्रापटी नहीं है तो यही चार मेन जो बाते हैं जो अमेंडमेंट इसमें किया जा रहा है एक तो इस डेटा को प्रॉपर पबिश किया जाएगा ट्रांस्परेंट सबको पता होना चाहिए आप कोई ऐसा कोई परसनल काम तो कर नहीं न अपने धर्मका और मुस्लिम महिलाओं का इंक्लूजन अच्छे आप लोगों के पास भी केसे साते होंगे वर्फ के रिलेटेड या कभी कोई मामला आया हो या पीटिशन दाखिल वा ऐसा कोई केस एक बड़ा एतिहासिक मामला आपने बहुत अच्छा सवाल पूचा एक बड़ा एतिहासि किसे आएगा तो से क्योंकि है मैं शायद इस जब आप दूंगा इस बारे में बताऊंगा तो मुझे लगता है कि आपको वक्फ की जो शक्तियां है और वक्फ ने क्या-क्या अभी तक किया और कैसे सरकारों ने काम किया सारा आंसर आपको मिल जाएगा थिक है मैं 1911 से शु किया गया लिए यह बना गया गया उनीनसस 17 Element ट्रस्ट को को यह सारी कुछ जमीने मिलेब लगबग जमीने क्योंकि जो आज डीडिय धिलहाट्मेंट अधॉलिटी जी जो है वहाट रिवे पहले रीब्ड किलीद्रस्द्स को सरकारद्फ्रा दे दी गई है इसके निर्माड के लिए जो भी चीजें बननी थी कि यहां पर क्या विकास किया जा सकता है दिल्ली का सारे कुछ करके बीच में 1950 में जब देश आ जा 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 तो कैसे यह कमर्शल चीज है मतलब छोटी सी मजीद है उसके बाद जो है अगर माल लिजे कि 40 एकड की जमीन है तो दो अकड में मस्जीद है और बाकि 38 एकड में प्रोपटी चल लिए चल रही है तो दिल्ली की लगबख सारी प्राइम लोग आप दिल्ली के समय रेट आपको पत करता है अच्छा उनिस सो एकटर में यूनियन आफ इंडिया मतलब देश की सरकार एक सूट फाइल करती है दिल्ली की अदालत में कि नहीं भाई यह प्रॉपर्टीज हमारी है और यह गलत तरीके से इन्होंने डिक्लेर किया है वह सूट चल रहा होता है मीन्वाइल फकरू पर देना है तो क्या करना चाहिए उसके बाद बरनी कमेटी अपनी रिपोर्ट फाइल करती है नाइंटीन सेवेंटी एट तब तक सरकार बदल चुकी होती है इंडरा गांधी की जगे मुरार्जी दसाई प्रण मंत्री हो चुके होते है उस बरनी कमेटी भी ऐसी रिपोर् यह मामला सूट चल रहा होता है वर्क बोर्ड और सरकार के बीच अचानक फिर से जब इंडरा गंधी की गवर्मेंट बनती है तो 1983 में मार्च 1983 में फिर से एक नोटिफिकेशन कॉंग्रेस गवर्मेंट निकालती है और यह कहती है कि यह जो प्रपर्टी है एक रुपया पर एकड पर हैनम में उनको लीस पर दे लिती है कि ऐतलम आप यह सोचिये कि इतनी जिंकी कीमत आज अर्ब हो आश्म गरहत भी तब भी कमिकम करोड़ों में रहियो गई एक रुपया पर एकड एक एक एकड जमीन आप समझ सकते हैं कितनी होगी एक रुप्या पर एकड पर एनम मतलब साल भर में आपको सिर्फ एक रुप्या देना समझ गया एक खाना पूर्ती जो सरकारें करती है वो कर दिया गया तब विशुन्दी परिसद इस नोटिफिकेशन के अगेंस्ट में 1984 में एक सूट फाइल करता है एक प्रेटिशन फाइल होती है निया हाई कोट में उस प्रेटिशन में हाई कोट यह कहता है कि नहीं इस प्रॉपर्टी शुट भी रेटेंड विद दे यूनिन अफ इंडिया क्लियरली बोलता है कि इस प्रॉपर्टी बिलॉं तो इन आफ इंडिया और इस प्रॉपर्टी शुट भी जिसके पास होगा वही को इस पर कोई कुछी क्नस्रॉप्श कर नहीं होगा कुछ नियुग कुछ भी मतलब सारा भी ओजाता है महमला एटीफूर से महमला जिस्टे में बदलाव होता है लेकिन ये मामला चलता रहता है दो हजार आठ आते आते में फिर एक एफिडिविट फाइल करती है कि हम इस पर पॉलिशी विदिन शिक्स मन्त अब फाइनली हमको हम लेकर आ जाएंगे वह पेटिशन डिस्पोज आप कर दी जाती है गिविंग देम टाइम कि आप शिक्स मन्त पे इस पर पॉलिशी बनाईए और इसको डिसाइड कर आपके पास है या फिर कितनी प्रापटी उनकी थी क्या थी कोई पॉलिशी नहीं बनती है 2011 सले के कुछ नहीं होता है 5 मार्ज 2014 जिस दिन एलेक्शन एनाउंस होने होते हैं सुबह रात में बारा बजे एक नोटिफिक्शन और निकल जाता और फिर से वो जो प्रापरटीज है दिली आई कोड का जो डिसीजन था उसको पलटते हुए फिर से वो प्रापरटीज वफ को दे दी जाती है अच्छा दोजार चवदर पा पहले वाला नोटिफिकेशन था उसको लागू किया जाए और यह जो आपने नोटिफिकेशन पांच मांद दोजा चोदर को निकाला यह जो है यह गलत है यह ब्यांड लाओ है तो उस पे हाई कोड ने फिर से नोटिस करके इन से जबाब मांगा इसमें यूनिन आफ इंड अब आपको लाना भूल गया लिए मैं आपको शेर कर दूगा आप दर्शों को जरूर दिखाएगा कि जो प्रापर्टी चार एकड था आज वो चालीस एकड हो गई है मतलब जो उस समय कि जब 1984 के अगर हम बात करें तो जो प्रापर्टी चार एकड थी आज वो चालीस मतलब दो-दो-सो परसेंटेज चार-चार-सो परसेंटेज का उसमें एक्स्वेंशन हुआ उन प्रापर्टी में लोगों ने और घेर लिया और बढ़ा लिया क्योंकि कि मसला जो है अब इसमें दिसंबर में हमारे अगले डेट है उसमें उन आफ इंडिया सर्वेक रिपोर्ट फाइल करेंगी उसके बाद मुझे लगता है कि डिसाइड हो जाएगा क्योंकि यह सरकार की प्रपर्टी सरकार के फेवर में ही डिसीजन मुझे जहां तक लगता ह है तो जो दूसरे देश हैं विदेशों की बात करें तो जैसे साओधी अरव हुआ या पाकिस्तान वह तो यहां पर भी वक बोर्ट होंगे ही बिल्कुल तो क्या मतलब अगर इंडिया इंडियन जो वक बोर्ट है उससे कंपेर करें तो क्या वह ज्यादा पावरफुल है य अन सारे जगों पर किसी वक बोर्ट क्वास उतना पावर ने जितनी पावर हमारे ही अधनुस्तान में बभॉड है जहां कि मुस्लिम देश वाकए में ूसलिम देश है वो जहां ना Mुसलिम देश ट्रले उन्सलीम देशों में मुझे लगता कि पातिस से ज्यादा बूरे नहीं कि अगर कोई कोई सूट फाइल करना तो वह उसी वक्व के ट्रिबिनल में जायेगा और वक्व ट्रिबिनल ने जो फैसला दे दिया वह फाइनल होगा किसी भी किसी भी देश को आप चले जाए नाही उनके पास इतनी प्रॉपर्टीज है जो आटलाग एकड में बता रहा हूं ठीक है यह तो यह मतलब यह कोई अधिकारी काकड़ा नहीं है यह सिर्फ एक अनुमानित आकड़ा है आटलाग एकड़ मुझे लगता इससे बहुत लगता समपत्यां उनके पास होगी क्योंकि यह तो सिर्फ एक अनुमान क्योंकि कोई डेटा तो है नहीं किसी के पास जो जिस डेटा पब्लिश की बात हो रही है कि नए कानूनों में जो डेटा पब्लिश किया जाएगा कि हर बोर्ड अपना पुबिश करेगा कि आपके प अचछे आपको पड़ लिए इतनी शक्तियां नहीं किसी के पास तो आप कहना चारे के जो बॉर्ड है वक बॉर्ड भारत का को एक तर्फा पावर डिया गया ने म snippetना एक टारफा अधह अधा शक्ती उतिए न जो अधा вже शक्तियां होती जो बगवान के पास अधाश क्ति किसी प्रपरटीज को किल को हम यहां बैठे हैं हो सकता है वकबॉड वाले अगर हमारे डिबेट हमारी बाते सुनने और अगले दिन यह इसको भी डिकलेर करें कि यह तो वक की समपत्ती है तो हो सकता है कि यह भी वक पे चलिए तो यह इतनी शक्तिया है क्या लगता है मतलब कानुन मायर की कोई बहुदिक पिटिंध करता है अगर एल्लीगल तरीके से कहीं कभजा करता है तो उसके खिलाप हम पोट जा सकते हैं। उसके खिलाब कोट जाने की अनुमती सब को होने चाहिए दूसरी बात कोई भी ऐसा देश की संस्था चाहे वो सरकार ही क्यों नहों सरकार भी अगर आपकी जमीन एक्वायर करती है तो पहले उसका प्रॉपर नोटिफिकेशन आता है प्रॉपर आपको दाम दिया जाता है कि और यé भी है लेशों की लगबब तरने दाम दिया जाना चाहिए गर ऊंड़ाइ से कर नहीं ए तो सरकार भी अगर को सड़ग बनाती है कुछ भी किसी भी चीज के लिए है लोगों को देती है तो तो इवन सरकार के पास भी पावर नहीं कि कि अपत्ति गें सरकार के संपत् वह पावर एक ऐसे बोर्ड के पास ऐसा अब बता दीजे कोई हिंदू का कोई ऐसा बोर्ड हो जो कि किसी को टिक्लेर करते हैं यहां तो मंदिर है मंदिरों पर भी सब्सक्राइब ज़्यादा जगहों पर सरकार का पजाए जहां पर सरकार जो बनाई उट बोर्ड हैं वो इस सर्कार चैओं तो इस सरकार ने पहले क्यों ने बहुत प्रूंस पिस tua काने मतलब इतने मेंक्ट किये लेकिन कमेंध मेंधमर उनका अमेंटमेंच का सिर्फ क्याथ था條 वोट बैंक की पॉलिसी उन्होंने अमेंडमेंट कब किया 2014 में जब दिल्ली की सारी प्रपर्टीज को वक्सेटेश प्रपर्टी को वर्फ को देना था 2007 में अमेंडमेंट एक किया जब सुप्रीम कोड का एक डिसीजन आता है उसमें यह कहता है कि नहीं महिलाओं का भी इंकल प्रपर्टी बनाएगी सिर्फ इसलिए कि अपने रिपोर्ट उनके फेवर में देते लेकिन मुरारजी दसाही कि सिर्फ दो साल के लिए सरकार होती है वो कमेटी के रिपोर्ट रिजेक कर देती है तो जब-जब कॉंग्रेस के अलावा किसी और की सरकार आती है तब-तब जिसे 1984 में एक रुपया परेकर में जमीन लीज पर दे तो इसा नहीं है कि सरकार ने मुझे लगता कि सरकार ने भी बहुत देरी किया लाने में तस साल हो गया तो इनको भी बहुत पहले लेकिया ना चीज़ी था क्योंकि आप देखिए कि यह जो बदलाव है यह मुझे भात लेट कर ना चीज़े था हूँ भात बहुत धनिवाद रुदर जी हमसे बात करने के लिए जैसा कि हमने जाना कि वर्कपोर्ट कैसे काम करता है इसमें कौन सदस होते हैं और कैसे प्रोपर्टी अक्वाईर करता है उसके पावर के बारे में भी जाना अब अब इसमें और क्या-क्या होता है आगे आने वाले समय में वो हमाँ अपडेट आप तक लेकर आएंगे देखते रहिए दैनिक जागरन जुड़े रहिए दैनिक जागरन के साथ शुक्रिया